Hello everyone, welcome to Snehabhi kitchen. आज Snehabhi kitchen में मैं बना रही हूँ बहुत ही टेस्टी बच्चों के लिए, ये बच्चों के टिफ़िन के लिए रेसिपी है। ये बहुत ही अच्छी लगती है और बड़े भी इसे आराम से खा सकते हैं। तो इसका नाम है palak paneer roll. तो चलिए बनाते हैं। सबसे पहले मैं मिक्सी का जार ली हूँ, उसमें डाली हूँ एक बीटरूट, उसे अच्छे से पानी डाल के पीस ली हूँ। फिर मैं आटा लगाऊंगी, तो आटा में मैं डाली हूँ नमक और जो हमने पीस के रखा था बीटरूट उसे उसको भी डाल देंगे, साथ में उसके पानी से अच्छे से धो के भी डाल देंगे। और फिर इसमें डाली हूँ मैं एक चम्मच जितना घी और फिर इसको अच्छे से मिक्स करके एक आटा लगा लेंगे। इसका आटा लगाने के लिए अगर आपको पानी और चाहिए होगा तो आप ले सकते हैं। और सॉफ्ट डो बनाएंगे इसका। ये देखिए बहुत ही अच्छे से बन गई है। और इसके ऊपर से मैं घी लगा करके इसे ढक कर रख दूंगी पंद्रह मिनट के लिए। तो जब तक ये मेरा आटा है सॉफ्ट हो रहा है तब तक मैं इसका स्टफिंग बना लेती हूँ। तो सबसे पहले मैं पालक ली हूँ, ये दो सौ ग्राम जितना पालक है, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। और इसे मैं ऐसे रफली चॉप कर ले रही हूँ। तो अब देखिए मैं किस तरह से चॉप कर रही हूँ, आप भी इसी तरह से चॉप करिएगा। तो ये पालक मैं चॉप कर ली हूँ, साथ में ली हूँ मैं पनीर। पनीर भी मेरा दो सौ ग्राम जितना है। तो पनीर को भी मैं एकदम छोटा छोटा बारीक काटी हूँ, देख लीजिए आप, एकदम छोटा छोटा क्यूब में काट के रखी हूँ। तो इसे अब बनाते हैं। तो सबसे पहले एक पैन ली हूँ, उसमें डाली हूँ मैं घी एक चम्मच। आप इसमें रिफाइन या सरसों का तेल भी डाल सकते हैं। तो उसके बाद मैं इसमें डाली हूँ लहसुन। ये कुछ लहसुन है जिसे मैं बारीक काट ली हूँ और इसे अच्छा से इसे कच्चा इसका जो पन होता है ना उसे निकाल दूँगी। और उसके बाद इसमें डालूँगी मैं पालक जिसे मैं काट के रखी थी। पालक को भी अच्छे से इसे थोड़ा सा हाई फ्लेम पे ही भूनेंगे, नहीं तो ये पानी छोड़ेगा। और उसके बाद इसमें मैं पनीर भी डाल दे रही हूँ। पनीर डालने के बाद देख सकते हैं आप कितना पानी ये निकल रहा है पालक से और पनीर से भी निकल रहा है। फिर मैं इसमें डाली हूँ चिली फ्लेक्स और ऑरिगानो। उसके बाद इसे मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो चिली फ्लेक्स आप थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हैं क्योंकि बच्चों के लिए बना रहे हैं तो थोड़ा सा कम ज़्यादा हम खुद भी कर सकते हैं। उसके बाद में मैं डाल रही हूँ इसमें मैगी मसाला का पाउच। ये बहुत ही अच्छे लगते हैं, बच्चे इसे आराम से खा लेते हैं। तो मैगी मसाला का पूरा एक सैसे में इसमें डाल दी हूँ और इसे अच्छे से इसका पानी जो है ना उसे सुखाते हुए इसे अच्छे से भून लेंगे। देख सकते हैं आप पानी जो इसका एकदम ही ड्राई हो गया है ये। और ये हमारी जो स्टफिंग है एकदम से रेडी भी हो गई है। तो पानी इसमें नहीं रखेंगे, जितना भी पानी है इसे अच्छे से हम ड्राई कर लेंगे। फिर मैं इसमें थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ क्योंकि जो मैगी मसाला डाली थी ना उसमें भी सॉल्ट रहता है, तो नमक स्वाद के अनुसार ही डालेंगे। देखिए हमारा जो स्टफिंग है एकदम अच्छे से ड्राई हो गया है। इसे मैं एक अलग से बाउल में निकाल के रख ले रही हूँ।
तो इसके बाद इसे थोड़ा सा ठंडा होने दूंगी, तब तक मैं बना लेती हूँ रोटी। तो रोटी आप पहले से भी बना के रख सकते हैं, अगर बच्चों के लिए लंच बॉक्स बॉक्स के लिए बना रहे हैं तो आप रोटी पहले से भी बना के रख सकते हैं। अगर बची हुई रोटी है रात की तो भी आप उसका भी बना करके रख सकते हैं, बना सकते हैं। और ये आप स्टफिंग और रोटी दोनों बना के रख सकते हैं सुबह मॉर्निंग में, क्योंकि ऐसे भी बहुत हड़बड़ी होती है, बच्चों को टिफिन बॉक्स तैयार करना सब चीज़ हो जाते हैं। तो आप पहले चाहे तो रोटी बना के रख लें और स्टफिंग भी बना के रख लें, सुबह से असेंबल करना होगा आपको। तो ये देखिए मैं रोटी भी बना ली हूँ और ये बहुत ही फुली फुली और बहुत ही अच्छी दिख रही है, रेड रेड, क्योंकि हमने इसमें चुकंदर का पेस्ट डाला है इसीलिए बीटरूट का। तो ये देखिए मैं रोटी भी बना ली हूँ, हमारी जितनी भी रोटियाँ हैं तीन से चार मैं इसे बनाकर रख ली हूँ। तो आप देख सकते हैं रोटियाँ भी बहुत सॉफ्ट बनती है और बहुत ही टेस्टी भी लगती है। बच्चे तो ऐसे खाते नहीं हैं, तो मैं इसमें क्या की हूँ, आटे में ही डाल करके इसको मिक्स करके रख दी हूँ। तो देखिए मेरी सारी रोटियाँ बन गई है। तो उसके बाद मैं लूँगी जो हमारा स्टफिंग था वो थोड़ा सा ठंडा हो गया है, उसमें मैं डाल रही हूँ मेयोनीज़, और ये टोटली ऑप्शनल है, आप स्किप भी कर सकते हैं। तो उसके बाद फिर इसमें मैं थोड़ा सा चीज़ डाल रही हूँ, चीज़ ये मोज़रेला चीज़ है, और इन सबको अच्छे से मिक्स करके और अच्छे से रखूँगी। फिर मैं ली हूँ एक छोटे से बाउल में आटा और उसके बाद पानी, दोनों डाल करके अच्छे से इसे मिक्स कर लूँगी और उसके बाद मैं इसे रख लूँगी। ज़्यादा पतला नहीं करेंगे, एक देख सकते हैं आप। अब मैं रोटी को असेंबल करूँगी। तो सबसे पहले मैं लगाई हूँ रोटी के ऊपर सॉस, ये टमाटो सॉस है। उसके बाद मैं डाल दूँगी इस पर हमारा जो स्टफिंग था उसे मैं अच्छे से भर भर के रखूँगी, डालूँगी ताकि बच्चों को बच्चे खाएँ इसे। तो आप देख सकते हैं इसी तरह से आप भी बनाइए ज़रूर, आपको भी देखिए अब बहुत ही अच्छा लगेगा। और उसके बाद फिर मैं जो ऊपर से थोड़ा सा चीज़ डाल दी हूँ ताकि और भी अच्छा लगे बच्चों को। और फिर मैं जो ये आटा का घोल बनाई थी इसे मैं ऊपर से इसे लगा दूँगी ताकि जो रोटी जो मैं रोल करूँ तो ये अच्छे से चिपक जाए और खुले ना। फिर मैं देखिए ये आप कितने अच्छे से हो गई है रोल और ये चिपक भी गई है। तो इसी तरह मैं सारा बना के रख लूँगी। ये देखिए मैं चार बना ली हूँ। अब मैं इसको क्या करूँगी, इसका जो साइड वाला एजेस है उसे मैं काट के निकाल दूँगी। ये आप आपकी मर्ज़ी, आप निकालना चाहे तो निकाल दें, वरना आप रख भी सकते हैं, पर मैं निकाल दे रही हूँ क्योंकि ये बहुत ही सॉफ्ट अच्छी दिखते हैं इस तरह से। और फिर मैं लगाई पैन पे डाली हूँ घी, आप बटर भी यहाँ यूज कर सकते हैं। और उसके बाद मैं रोटी को अच्छे से दोनों तरफ से इसे सेक लूँगी अच्छे से करारा होने तक। और देखिए ये जो हमारी रोल है palak paneer roll एकदम से रेडी हो जाएगी। इसी तरह आप भी बना के दीजिए, बच्चे इंटरेस्ट के साथ में खाएंगे और बहुत ही अच्छी लगती है।
अगर आपको भी अच्छी लगती है मेरी ये रेसिपी तो आप प्लीज़ मुझे एक बार लाइक बटन तो ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। ये देखिए हमारी जो रोटी एकदम से रोटी रोल सॉरी palak paneer roll ये एकदम से रेडी हो गई है और बहुत ही टेस्टी लग रही है और बहुत ही अच्छी भी दिख रही है। तो चलिए मिलते हैं। आप अगर चैनल पे नई हैं तो मुझे subscribe ज़रूर कर दीजिएगा और अगर मेरी रेसिपी ज़रा से भी अच्छी लगती है तो लाइक और कमेंट तो ज़रूर ही करिएगा।
तो चलिए आज के लिए इतना ही। अब मिलते हैं नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।